नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास office of the United Nation High Commissioner for the Human Right, इसे ओ एच सी एच आर भी कहा जाता है। एस्टेब्लिशमेंट या स्थापना इसकी की गई थी जनरल असेंबली के द्वारा और ये की गई थी 20 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे यानी ट्वेंटी दिसंबर 1993। जहाँ तक बात है इसके हेडक्वार्टर की तो वो जिनेवा यानी कि स्विट्जरलैंड में है और इसके साथ इसका एक लिएज़न ऑफिस भी है जो कि न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क में होने के कारण वो यूनाइटेड नेशन का जो हेडक्वार्टर है उसके नज़दीक है और उससे किसी तरह का कोई बातचीत या किसी तरह का कोई भी कम्युनिकेशन करना है तो उसमें इसको आसानी रहती है। न्यूयॉर्क वाले ऑफिस को आप एक तरह से कह सकते हैं कि वो उसकी ब्रांच है, पर इसका हेड ऑफिस जैसे कि मैंने कहा जिनेवा में है। इसके अलावा इसके पूरी दुनिया में रीजनल ऑफिसेज भी हैं और साथ ही साथ इसने ह्यूमन राइट को लेकर एडवाइज़र जो है वो भी कई कंट्री में अपॉइंट किए हैं। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि इसकी रीच जो है ऑल ओवर वर्ल्ड है। जहाँ तक बात करें हेड की, तो जैसे कि हाई कमिश्नर जो होगा वो इसका हेड होगा, जिसकी अपॉइंटमेंट यूनाइटेड नेशन का जो सेक्रेटरी जनरल है वो करेगा, पर इसका अप्रूवल जो है वो जनरल असेंबली देगी। हाई कमिश्नर जो है उसका मॉरल या करेक्टर जो है उसका बहुत हाई होना चाहिए और उसके पास डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के प्रति एक अंडरस्टैंडिंग और एक रिस्पेक्ट होनी चाहिए। टेन्योर या कार्यकाल जो होगा उसका चार साल का होगा और इसमें आपका जियोग्राफिकल जो रोटेशन है वो भी देखा जाएगा, यानी कि चुनाव इस तरह से किया जाए कि हर क्षेत्र या हर रीजन को उसमें मौका मिले। इसके पहले हाई कमिश्नर जो थे वो जोश अयाला थे जो कि इक्वाडोर से थे। वोल्कर टर्क जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं वो इसके एट प्रेजेंट जो हैं हाई कमिश्नर हैं। और मुख्य तौर पे ओ एच सी एच आर की जितनी भी गतिविधियां या जितनी भी इसके टास्क होंगे या जितनी भी इसकी लाइबिलिटी ऑपरेशन होंगे उसके लिए हाई कमिश्नर जो है वो जिम्मेदार या रिस्पॉन्सिबल होगा। और साथ ही साथ अगर जनरल असेंबली जो है हाई कमिश्नर को कोई फंक्शन देती है परफॉर्म करने के लिए तो वो भी उसको परफॉर्म करने पड़ेंगे। कोई और पॉलिसी मेकिंग बॉडी अगर उसको कोई फंक्शन देती है परफॉर्म करने को रिलेटिंग टू ह्यूमन राइट्स तो वो भी वह परफॉर्म करेगा। और इसके साथ ही साथ वो सेक्रेटरी जनरल जो होगा यूनाइटेड नेशन का उसको भी अगर ह्यूमन राइट के फील्ड में किसी तरह की सलाह चाहिए, एडवाइस चाहिए तो वो भी वो दे सकता है। हाई कमिश्नर सेक्रेटरी जनरल को रिप्रेजेंट कर सकता है, यानी कि इसका प्रतिनिधित्व कर सकता है अलग अलग ऑर्गन्स में, अलग अलग डिपार्टमेंट्स में, अलग अलग बॉडीज़ में या इवेंट में। और अगर सेक्रेटरी जनरल जो है वो हाई कमिश्नर को कोई स्पेशल टास्क देता है, स्पेशल असाइनमेंट देता है तो वो भी उसको करने पड़ेंगे। हाई कमिश्नर जो है उसकी जवाबदेही किसके प्रति होगी? Secretary general of the United Nation. और जब भी हाई कमिश्नर अपनी ड्यूटी टास्क फंक्शन को परफॉर्म करता है तो उसकी असिस्टेंट के लिए एक डिप्टी हाई कमिश्नर भी हो सकता है, जो कि हाई कमिश्नर के एब्सेंस होने में, अगर हाई कमिश्नर अपने ऑफिस पे एब्सेंस है किसी भी कारण से, तो वो उसके टास्क जो है कुछ देर के लिए परफॉर्म कर सकता है। और इस तरह का जो भी टास्क डेप्यूटी कमिश्नर परफॉर्म करेगा वो अकाउंटेबल होगा हाई कमिश्नर के प्रति, यानी इसकी जवाबदेही किसके प्रति होगी? हाई कमिश्नर के प्रति। और ठीक इसी तरह एक असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल भी होगा, किसके लिए? वो न्यूयॉर्क ऑफिस के लिए होगा। दूसरे शब्दों में वो न्यूयॉर्क का जो ऑफिस होगा उसका हेड होगा।
और न्यूयॉर्क में वो हाई कमिश्नर के प्रतिनिधि के रूप में काम करेगा। तो चलिए अब देखते हैं कि ये जो हाई कमिश्नर है ह्यूमन राइट्स का, ये कौन-कौन से फंक्शंस को मेनली परफॉर्म करता है। तो सबसे पहले है इसका ओ सी एच आर प्रमोट करता है universal enjoyment of all human right, यानी कि जितने भी मानव अधिकार हैं उनको पूरे ग्लोब पे एंजॉय किया जाए by giving practical effect to the will and resolve of the world, यानी कि जो इच्छा है पूरी दुनिया की या जो कमिटमेंट है उसको एक प्रैक्टिकल शेप देना, है ना। जैसे कि मतलब कि अब बोला तो गया है कि भाई इक्वालिटी होगी, लिबर्टी होगी, राइट टू लाइफ है, ये सब है, उनको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट में देना और उसका जो कमिटमेंट है उसको इम्प्लीमेंट करना। नेक्स्ट है कि ये एक लीडिंग रोल, यानी कि सबसे आगे बढ़कर ह्यूमन राइट के इश्यूज पे रोल प्ले करेगा और जोर देगा, यानी कि ज़्यादा एम्फेसिस होगा इसका the importance of the human right and international और नेशनल लेवल, कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर जो इम्पोर्टेंस या महत्ता है ह्यूमन राइट्स की उस पर भी ये जोर देगा। नेक्स्ट है promote international cooperation for human right, कि ह्यूमन राइट के फील्ड में जो कोऑपरेशन या सहयोग को प्रमोट करेगा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। नेक्स्ट है stimulate and coordinate action for human right throughout the United Nation system, यानी कि जितना भी यूएन का सिस्टम है, जितने भी उसकी एजेंसीज हैं, वटेवर, उसमें क्या करेगा, ह्यूमन राइट को बढ़ावा देगा, उनमें कोऑर्डिनेशन स्थापित करने की कोशिश करेगा जो भी एक्शन लिए जा रहे हैं उनमें। नेक्स्ट है promote universal ratification and implementation of the international standard, यानी कि जो यूनिवर्सल लेवल पर या वैश्विक स्तर पर जितने भी रेटिफिकेशन हैं, उनको मान्यता देना है या उनको लागू करना है, जो भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है इससे रिलेटेड, उनको भी प्रमोट वो करेगा। नेक्स्ट है to enhance international cooperation for the promotion and protection of the human right, ठीक है जी। तो जो इंटरनेशनल एक सहयोग है या अंतर्राष्ट्रीय सहयोग है उसको बढ़ाएगा, जिससे कि प्रमोशन एंड प्रोटेक्शन हो ह्यूमन राइट की। नेक्स्ट है to corroborate human rights promotion and protection activity through the United Nation system, कि जितना भी यूनाइटेड नेशन का सिस्टम है उसमें जो समर्थन देना, जब बल देना ह्यूमन राइट की प्रमोशन और प्रोटेक्शन एक्टिविटीज़ को, ठीक है जी। और उसके आगे है to rationalise, adopt, strengthen and streamline the United Nation machinery in the field of human right in order to improve its efficiency and effectiveness, ठीक है जी। तो जितनी भी यूनाइटेड नेशन की जो मशीनरी है ह्यूमन राइट के फील्ड में, उसको तर्कसंगत बनाना, उसको अनुकूल बनाना, उसको सुदृढ़ करना, ताकि उसमें इम्प्रूवमेंट आ सके या उसकी एफिशिएंसी बढ़ सके या वो ज़्यादा प्रभावी साबित हो। नेक्स्ट है to promote and protect the effective enjoyment by all of all civil, cultural, economic, political and social rights including right to development, यानी कि इफेक्टिव एंजॉयमेंट होना चाहिए सभी के द्वारा अपने कल्चरल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल या सामाजिक जो राइट्स हैं इंक्लूडिंग राइट टू डेवलपमेंट, जिसमें कि राइट टू डेवलपमेंट भी इंक्लूड होगा, इन सभी को प्रमोट करे और प्रोटेक्ट करे। नेक्स्ट है टू प्रोवाइड एडवाइजरी सर्विस, यानी सलाहकारी जो सेवाएं हैं वो भी दे सकता है। उसमें टेक्निकल हो सकती है, फाइनेंशियल असिस्टेंस हो सकती है जो कि ह्यूमन राइट के फील्ड में होगी। स्टेट्स को उनकी रिक्वेस्ट पर, अगर स्टेट रिक्वेस्ट करती है तो इस तरह की सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाई जा सकती है। उसके आगे है to coordinate UN education and public information programme in the field of human right, कि भाई जो समन्वित करना या संयोजन करना UN education and public information programme, कि जितने भी यूएन के एजुकेशन से रिलेटेड या पब्लिक इंफॉर्मेशन प्रोग्राम है in the field of human right, यानी कि जितने भी मानव अधिकार के फील्ड में ये सब कुछ है उसको संयोजन, उसको समन्वित करना। नेक्स्ट है to play an active role in removing obstacle to the full realisation of human right and in preventing the continuation of human right violation throughout the world. तो इसमें कहा गया है कि किसी तरह की कोई बाधा हो उसको भी हटाना, और अगर कहीं दुनिया के किसी कोने में वायलेशन हो रही है ह्यूमन राइट के फील्ड में तो उसको भी रोकना, ठीक है ना। और नेक्स्ट है to encourage in the dialogue with the government in order to secure respect for the human right. तो यानी कि जितनी भी गवर्नमेंट हैं दुनिया की उनके साथ डायलॉग करना, वार्तालाप करना, उसको इनकरेज करना कि भाई आप हमसे बातचीत करिए ताकि जो ह्यूमन राइट्स हैं उनकी रिस्पेक्ट की जा सके और उनको सिक्योर किया जा सके, ठीक है जी, उनको ज़्यादा इफेक्टिव बनाया जा सके। नेक्स्ट है the office assist in development of the new norms. नए नॉर्म्स या नए कानून या नए नियम बनाने हैं तो उसमें भी ऑफिस असिस्ट कर सकता है। इससे आगे है office support human right organ and treaty monetary body, यानी जितने भी ऑर्गन्स हैं, है ना, जितने भी इसके काउंसिल्स हैं या कमीशंस हैं उनको जो है वो सपोर्ट करे। एंड ट्रिटी मॉनिटरिंग बॉडी, और जितनी भी ट्रिटी हुई है ह्यूमन राइट्स को लेकर उसकी जो मॉनिटरिंग बॉडी है जो देखती हैं उसको, उनको भी सपोर्ट करे। नेक्स्ट है respond to the serious violation of human right, कि अगर कोई किसी तरह का कोई गंभीर जो है वो वायलेशन होता है मानवाधिकारों का तो उसमें भी ये फिर रिस्पॉन्ड करता है। इसके आगे आता है undertake preventive human right action, यानी कि यहाँ पर किसी तरह का रोकथाम के लिए अगर कोई किसी तरह का कोई कार्य या एक्शन कर सकता है तो वो भी उसको करने चाहिए ह्यूमन राइट के फील्ड में। इससे आगे है promote the establishment of national human right infrastructure, देशों के अंदर जो ह्यूमन राइट्स को लेकर जो आधारभूत ढांचा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको प्रमोट करे, है ना, जैसे कोर्ट बनाना या कमीशन बनाना या ग्रुप्स बनाना या एनजीओ को बढ़ावा देना, इस तरह की चीज़ें जो है वो करेगा। नेक्स्ट है undertake human rights field activity and operations, कि किसी तरह का कोई ह्यूमन राइट से रिलेटेड अगर फील्ड में एक्टिविटीज़ करनी पड़ती है या कोई ऑपरेशन करना पड़ता है तो उसको भी जाकर वो करे या उसको करने की कोशिश करे, यानी कि जो ग्राउंड लेवल पर जो सिचुएशन है उसको भी वो डील कर सकता है। नेक्स्ट और लास्ट है प्रोवाइड एजुकेशन, शिक्षा दे, इंफॉर्मेशन सूचना दे, एडवाइजरी सर्विसेज अपनी जो सलाह है उसकी सर्विसेज या सेवाएं दे, and technical assistance in the field of human right, या फिर टेक्निकल असिस्टेंस जो है वो ह्यूमन राइट के फील्ड में या ह्यूमन राइट के क्षेत्र में ये दे सकता है। तो ये है friend office of the United Nation High Commissioner for the Human Rights. तो यहाँ पर आपने देखा कि ये जो कमीशन है यूनाइटेड नेशन का ह्यूमन राइट के फील्ड में, ये जो है अपने आप में काफ़ी इफेक्टिव है। एजेंसीज इसके पास हैं, इसके पास बहुत सारा एरिया है जहाँ पर ये काम कर सकता है और इसकी जो पहुँच है या रीच है वो ग्लोबली है। धन्यवाद।